हाय एवरीवन, सभी प्यारे व्यूअर्स का वार्म वेलकम करता हूँ Yet Your English Tutor पे। आज 30 मई का द हिंदू का फर्स्ट एडिटोरियल अपनी रीडिंग क्लास में पढ़ेंगे। सिंबल्स एंड सब्सटेंस इसका टाइटल है। इस क्लास में आपको ट्रांसलेशन तो करवाएंगे ही, मीनिंग निकालना तो आप बेसिक से सीखेंगे ही, साथ में आप अप्रोच करेंगे ग्रामर को, वोकैब को और कॉम्प्रिहेंशन को सिस्टमेटिक वे में। हर आस्पेक्ट को इंग्लिश को हमें साथ में लेके चलना है और ये जो सब कुछ आप सीखोगे इस क्लास के दौरान आपको अप्लाई करना है लास्ट में इस क्विज पे। कॉम्प्रिहेंशन, ग्रामर, वोकैब सब तरह के क्वेश्चंस इसमें मिलेंगे। तो मन से सीखो और आठ में से आठ मार्क्स को लेने का आपका टारगेट होना चाहिए। शुरू करें क्लास को। चलिए आइए कुछ नया सीखते हैं। चलिए कह रहे हैं जी सिंबल्स एंड सब्सटेंस। देखिए सिंबल का मतलब आप जानते हैं निशान या प्रतीक, है ना, प्रतीक। और सब्सटेंस वर्ड है ना, इसके बहुत सारे मीनिंग है इंग्लिश में। मूल जो इसका मीनिंग है, जो बेसिक मीनिंग है, वो होता है तत्व या पदार्थ, ठीक है। हर चीज़ जो भी आप हाथ में पकड़ सकते हो ना, जिसको आप छू सकते हो, महसूस कर सकते हो, दैट इज अ सब्सटेंस, है ना। लोहा भी सब्सटेंस है, कपड़ा भी सब्सटेंस है, समझ गए ना क्या कहना चाह रहा हूँ मैं। लेकिन इसका जो गूढ़ मीनिंग है, जो आप लिटरेचर में देखेंगे, वो होता है किसी चीज़ का सार, सत्व, हिंदी में बोलते हैं सत्व। अगर आप बहुत हिंदी नहीं समझते हैं तो इसको आप क्रक्स या जिस्ट या इसेंस भी बोल सकते हैं, है ना। किसी चीज़ का जो पूरा निचोड़ होता है ना, उसको बोलते हैं सब्सटेंस। तो कह रहे हैं जी सिंबल और सब्सटेंस में बड़ा फ़र्क है। आप कैसा प्रतीक दे रहे हो, क्या दिखा रहे हो, क्या शोबाजी कर रहे हो, और उस शोबाजी के पीछे कितना सार है, उसमें से कितना मीनिंगफुल कंटेंट है, ये दोनों चीज़ें बहुत डिफरेंट हो सकती हैं। चलिए अब टाइटल पैराग्राफ को देखेंगे क्या कहना चाह रहा है। सब्सटेंस वर्ड को आप अपने क्लोज टेस्ट में जनरली, जनरली बोल रहा हूँ, सब्सटेंस अब्यूज़ नाम के फ्रेज में देखेंगे। सब्सटेंस अब्यूज़ का मतलब होता है नशा। आप हो सकता है अल्कोहलिक हो, हो सकता है किसी ड्रग, किसी बुरी जो है, समझ पा रहे हो ना, किसी भी गंदी जो चीज़ के अगर आप नशे के आदी हो गए हैं तो आप सब्सटेंस अब्यूज़ के शिकार हैं। किसी सब्सटेंस को आप बहुत खा पी करके अब्यूज़ कर रहे हैं। तो ये क्लोज टेस्ट में फ्रेज बनता है सब्सटेंस अब्यूज़, इसको हमेशा ध्यान में रखें। टाइटल पैराग्राफ से बता रहा है आपको, religious rituals at the opening of parliament building defied propriety. कह रहे जो रिलीजियस रिचुअल्स हैं, रिचुअल का मतलब होता है कस्टम्स, प्रथाएं, कर्मकांड। कह रहे जो धार्मिक कर्मकांड हैं और किस पे, ओपनिंग पे पार्लियामेंट की बिल्डिंग के। कह रहे इन कर्मकांडों ने ना डिफाई कर दिया, इन्होंने डिसओबे कर दिया, इन्होंने डिसरिगार्ड कर दिया, और किसको, प्रोप्राइटी को, यानी कि सही प्रोटोकॉल को, सही एटिक्वेट को। प्रोप्राइटी मतलब चीज़ों के सही होने की अवस्था, जहाँ पे सब चीज़ों को आप मेंटेन करते हैं सलीके तहजीब के साथ। प्रोप्राइटी को आप सलीका या तहजीब भी बोल सकते हैं, एटिक्वेट भी बोल सकते हैं। तो कह रहे जी हमारा कोई पाकिस्तान तो है नहीं ये, जो एक थियोक्रेसी हो, इस्लामिक रिपब्लिक हो, ये एक सोशलिस्ट और नॉन जो है रिलीजियस कंट्री है, ओवरऑल हम सेकुलर हैं। तो ऐसी जगह पे आप रिलीजियस रिचुअल्स कर रहे हो, पार्लियामेंट की बिल्डिंग पे, राजधर्म के अंदर आप धर्म को मिक्स कर रहे हो, तो आपने सलीके को, प्रॉपर्टी को डिफाई किया है, उसको डिसरिगार्ड किया है। चलिए, रिचुअल्स आपका सब्जेक्ट है, डिफाई इसकी वर्ब है। डिफाई का मतलब होता है किसी की बात की अवहेलना करना, अथॉरिटी की बात को मानने से मना कर देना। मान लीजिए मैं आपको एग्जांपल देता हूँ हर बार, सरकार ने बोला है कि बाहर मत निकलो, लॉकडाउन लगा हुआ है, और लेकिन फिर भी आप टहलते हुए बाहर घूम रहे हो कहीं, है ना, कुछ खाने जा रहे हो, पीने जा रहे हो, दुकानें सब बंद है पर आपको फिर भी घूमना है, तो आप सरकारी फरमान को, सरकारी ऑर्डर को डिफाई कर रहे हैं, आप उसको डिसरिगार्ड करके कानून को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। इसको fly in the face of भी बोलते हैं, इस वर्ड को भी डिटेल में आगे देखेंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आर्टिकल की सारी वोकैब आपसे शेयर करेंगे ताकि ये भारी भरकम जो वर्ड्स हैं आप शुरू में पढ़ लें और आपको बीच बीच में ब्रेक ना लेना पड़े। उसी के साथ में क्लास को एक लाइक और एक शेयर ज़रूर से दें। कोशिश मेरी पर्सनली ये रहती है कि ऐसी क्लास आपको मिले जो यूट्यूब पे या किसी भी पेड कोर्स में ना मिल रही हो। पाँच दस मिनट की क्लास लोगे तो आप खुद भी इस चीज़ को फील करोगे। साथ ही जिन बच्चों को मॉक टेस्ट पैकेज की ज़रूरत है, मैं आप सभी को रेकमेंड करूंगा टेस्टबुक डॉट कॉम। दो दिनों के लिए मिनिमम प्राइस की सेल एक्टिव हो चुकी है one year mock test pass पे। रेगुलर वाला मॉक टेस्ट पास आपको मिल रहा है दो सौ इक्कीस रुपये में एक साल की वैलिडिटी का, और जो प्रो वाला पास है वो मिल रहा है आपको तीन सौ दस रुपये में एक साल की वैलिडिटी के साथ। दो दिनों के लिए सेल रहने वाली है तीस और इकतीस मई को। रेगुलर पास में सत्तर हज़ार मॉक टेस्ट मिल जाते हैं आपको सात सौ से ज़्यादा एग्जाम्स के। अलग अलग नहीं लेना है फिर, एसएससी, बैंकिंग, स्टेट एग्जाम्स सब इंक्लूडेड है। और जो आपका ये प्रो वाला पास है ना, इसमें आपको सभी एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे मॉक टेस्ट की फॉर्म में अटैम्प्ट करने के लिए। तो एडिशनल फैसिलिटी है, अपनी ज़रूरत के हिसाब से सही पास को चूज़ करें। कमेंट सेक्शन में जाएं, लिंक रखे गए हैं दोनों पासिस के। रेगुलर पास आपको दिखाएगा दो सौ उनचास का, लेकिन आपको कोड लगाना है वाई टी टेन। जैसे इस कोड को अप्लाई करेंगे आपका प्राइस हो जाएगा दो सौ इक्कीस रुपये। वैसे ही प्रो वाला पास आपको एक साल के लिए तीन सौ उनचास का दिखाएगा, लेकिन कोड लगाते ही वाई टी टेन आपका प्राइस घट के हो जाएगा तीन सौ दस रुपये। अगर पास की ज़रूरत है then this is the right time to buy your pass, link is in the comment section. चलो आ जाओ वोकैब शीट पे। आज तीस मई की वोकैब शीट है, नीचे लिंक में रखी है कमेंट सेक्शन में। हर दिन की वोकैब शीट को आप निकाल सकते हो, नीचे स्क्रॉल करते जाओगे आपको शीट मिलती जाएगी। आज की शीट में वर्ड है छः और वर्ड पहला है एस्थेटिक। देखिए एस्थेटिक का मतलब होता है, एस्थेटिक का मतलब होता है ब्यूटीफुल, या जो ब्यूटी से रिलेटेड हो, सुंदरता से रिलेटेड हो। यूज़ करके दिखाऊं, the shoes are more aesthetic than comfortable. ये शूज़ एस्थेटिक ज़्यादा हैं, सुंदर ज़्यादा हैं बजाय कंफर्टेबल होने के। पहन करके मज़ा कम आ रहा है लेकिन देखने में ज़्यादा मज़ा आ रहा है इनको पहनने के बाद।
समझ गए? एस्थेटिक को अट्रैक्टिव या ब्यूटीफुल तो बोल ही सकते हैं। अब ध्यान ये रखना है कि एस्थेटिक वर्ड का नाउन होता है एस्थेटिक्स। एस्थेटिक्स जैसे एक वर्ड है ना एथलेटिक, एथलेटिक मतलब बहुत ही ज़्यादा फिट, और एथलेटिक्स का मतलब है वो गेम जिसमें एथलीट्स पार्टिसिपेट करें। ट्रैक एंड फील्ड है, रेस है, है ना, जो भी सारे जो गेम्स होते हैं, ओलंपिक गेम्स आप देखते हैं ना। तो एस्थेटिक्स और एस्थेटिक में वही फ़र्क है जो एथलेटिक और एथलेटिक्स में है। ये एक नाउन है, ये एक एडजेक्टिव है। एस्थेटिक्स का मतलब होता है सुंदरता, ब्यूटी, है ना, किसी भी चीज़ का अट्रैक्टिवनेस। चलिए नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ेंगे। अब जहाँ ये वर्ड आएगा ना वहाँ पे आपको इसका रिवीजन हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड है अपना डिफाई। अभी आपको बताया था किसी अथॉरिटी या ऑर्डर को चैलेंज करना, उसको मानने से मना कर देना। Defying the lockdowns, some people were roaming in the streets. Lockdowns को डिफाई करते हुए, डिसरिगार्ड करते हुए कुछ लोग सड़कों पे टहल रहे थे, रोम कर रहे थे, इधर उधर घूम रहे थे। रोम करने का मतलब होता है घूमना, है ना, एमलेसली इधर उधर धक्के खाना। इसको फ्लाउट करना, स्कॉफ करना या fly in the face of करना भी बोलते हैं। अगर आप सरकार की या किसी भी अथॉरिटी की, आपके कॉलेज में प्रिंसिपल हैं, आपके घर में आपके पापा हैं, कुछ आपको कोई बात कही गई है, अगर आप उसको नहीं मान रहे हैं ना, तो आप अपने पापा के, अपने प्रिंसिपल के या सरकार के ऑर्डर के सामने fly in the face of कर रहे हैं। बड़ी अच्छी इडियम है, इसको याद रखना। चलिए नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ेंगे, परस्यूट। परस्यूट का मतलब होता है जी आपके अंदर की ख्वाहिश जिसका आप हमेशा पीछा करोगे। इसको चेज या डिज़ायर भी बोलते हैं, हंट भी बोलते हैं। परस्यूट खुशी का हो सकता है, पैसे का हो सकता है, ज्ञान का हो सकता है, है ना। The pursuit of happiness ends with death. खुशी की जो ख्वाहिश है वो मौत के साथ पूरी होती है, मतलब जीवन के अंदर आपको दुख जरूर मिलेंगे, परस्यूट ऑफ हैप्पीनेस आप हमेशा करते रहेंगे। परस्यूट को एस्पिरेशन या क्वेस्ट भी बोलते हैं, महत्वाकांक्षा बोलते हैं एस्पिरेशन को हिंदी में। ये दोनों तीनों वर्ड्स आर्टिकल में आज देखेंगे। महत्वाकांक्षा समझते हैं ना, बड़े बड़े डिजायर्स आपके। अगला वर्ड है डिस्पेंसेशन। देखिए डिस्पेंसेशन वर्ड के दो मीनिंग्स हैं और दोनों एक दूसरे से कोई कनेक्शन नहीं रखते हैं। पहला जो मीनिंग है डिस्पेंसेशन का वो होता है सिस्टम या रिजीम, या मैं हिंदी में बताऊं तो प्रशासन, एडमिनिस्ट्रेशन। और दूसरा डिस्पेंसेशन का मतलब होता है छूट या डिस्काउंट, छूट या डिस्काउंट। यूज करके दिखा देते हैं। A new political dispensation has been set up in Sri Lanka. एक नया राजनीतिक सिस्टम जो है, प्रशासन जो है, सेटअप कर दिया गया है श्रीलंका में, इस्टेब्लिश कर दिया गया है। यहाँ पे डिस्पेंसेशन एक एडमिनिस्ट्रेशन की बात कर रहा है, है ना। College dispensation, university dispensation, political dispensation, कहीं का भी कोई भी प्रशासन हो वहाँ पे यूज़ करें इसको। और दूसरा वाला मीनिंग देख लो, the students got a dispensation from exams due to the pandemic. बच्चों को एक छूट मिल गई, डिस्पेंसेशन मिल गया, रिलैक्सेशन मिल गया एग्जाम से, महामारी की वजह से, पैंडमिक की वजह से, है ना। तो 2021 में सारे बच्चे ही पास हैं, फेल कोई भी नहीं हुआ। चलिए वर्ड जो है पहला वाला मीनिंग आज आप आर्टिकल में देखेंगे। नेक्स्ट अपना वर्ड है मीरियड, बहुत बार आता है। अगर कोई ऐसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो जिसमें डिस्क्रिप्टिव आता हो, जिसमें ऐसे प्रेसी समरी रिपोर्ट लिखना हो, तो वहाँ ये वर्ड आपको जरूर यूज़ कर लेना और हर ऐसे में आप यूज़ करता हुआ देखोगे इसको। मीरियड का मतलब होता है कई प्रकार का, कई वैरायटीज़ का, consisting of varieties. India is the land of myriad languages, cultures and ethnicities. Bharat एक भूमि है अलग अलग भाषाओं, संस्कृतियों और नस्लों की, एथनिसिटीज़ की, रेसेस की। एथनिसिटी क्या होती है? कोई पंजाबी है, कोई बंगाली है, है ना, सबका कलर स्कीम, सबके फेशियल फीचर्स अलग दिखेंगे आपको। नॉर्थ ईस्ट वाले अलग दिखेंगे, साउथ इंडियन थोड़े से डार्क स्किन्ड होंगे, है ना। तो इस तरीके से एथनिसिटी और लैंग्वेज कल्चर बहुत तरह के मीडियट टाइप के आपको इंडिया में मिलेंगे। तो ये इंडिया से रिलेटेड वर्ड है, जरूर इसको यूज़ करना है आपको। चलिए लास्ट वर्ड देखेंगे आज का, एंड फ्रेंचाइज। देखिए फ्रेंचाइज का मतलब होता है अधिकार। कई बार आपने सुना होगा कि हमारे पास या फलां हमारे नेबर के पास फ्रेंचाइज है इस कंपनी की, कोका कोला की फ्रेंचाइज है। इसका मतलब क्या है, हम कोका कोला को शहर में बेचने का अधिकार रखते हैं, कोका कोला ने हमें फ्रेंचाइज दी है। तो फ्रेंचाइज वर्ड दिमाग में क्लियर हो गया ना, अधिकार को, राइट को, हक को बोलते हैं फ्रेंचाइज। अब ये फ्रेंचाइज जो वर्ड है ना, जो कि एक नाउन है, इसके आगे आपने एन लगा के इसको वर्ब बना दिया, और इसका मतलब क्या हुआ, किसी को अधिकार देना या किसी को आज़ादी देना, एंड फ्रेंचाइज। और ये वर्ड हिस्टोरिकली, ऐतिहासिक तौर पे यूज़ किया गया है किसी आदमी को वोटिंग का अधिकार देने के लिए। आ रही बात समझ में? जैसे सरकार ने अचानक से बोल दिया भाई वोटिंग की एज सोलह साल हो गई आज से, है ना, सिक्सटीन ईयर्स, तो सोलह से अठारह साल के बच्चों को सरकार ने एनफ्रेंचाइज कर दिया, मतदान का अधिकार दे दिया। तो ये वर्ड वैसे तो अधिकार से जुड़ा हुआ है, लेकिन हिस्टोरिकली इस वर्ड को मतदान के अधिकार से जोड़ करके रखा जाता है। The new legislation will enfranchise millions of migrants. नया जो कानून है वो मतदान का अधिकार देगा, मतदान की वोटिंग की आज़ादी देगा दसियों लाख माइग्रेंट्स को, बाहर से आकर के लोग बसने वालों को। अब देखो, हक या अधिकार देने को एम्पावर करना भी बोलते हैं और आज़ाद करने को इमेंसिपेट करना भी बोलते हैं, तो दोनों ही वर्ड्स इसके सिनोनिम बनेंगे। डिटेल में वोकैब आपको करवा दी है, बहुत अच्छे से इसीलिए करवा रहा हूँ कि ये वर्ड्स आप रिलेट करके, है ना, यूज़ कर सको, रट्टे मार के वोकैब याद नहीं होगी। जल्दी से आर्टिकल पे आ जाओ, एक समरी आपको दें किस बारे में लिखा हुआ है। देखिए आज के आर्टिकल की समरी दो पॉइंट्स को फोकस करती है और दोनों ही बड़े अच्छे पॉइंट्स हैं। पॉइंट नंबर एक ये कि सरकार का रिलीजन से कोई कनेक्शन नहीं होना चाहिए। दुनिया में जहाँ भी सरकार का खुद का रिलीजन होता है वो देश आपको बर्बादी की राह पे मिलेंगे। आप पाकिस्तान देखो, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, ईरान, जहाँ देखना चाहो देख सकते हो। और ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि सरकार जो है उसका खुद का एक राज धर्म होता है, वो राज धर्म उसको निभाना है, ना कि किसी हिंदू, किसी इस्लामिक या किसी क्रिश्चियन जो है ट्रेडिशन पे चल के देश को चलाना है। अब ये कुछ ऐसा ही आप जो है आजकल देखने को मिल रहा है इंडिया की पॉलिटिकल स्टाइल में। हमारा आर्टिकल हमें आगाह कर रहा है कि रिलीजियस रिचुअल्स को अगर आप जगह देते हो पार्लियामेंट में तो आप एक गलत एग्जाम्पल सेट कर रहे हो। तो ये इशू नंबर एक हो गया। इशू नंबर दो ये है, हमारे देश में लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज़ खास करके साउथ इंडिया की, उनको पूरा रिप्रेजेंटेशन नहीं मिला हुआ पार्लियामेंट में, क्योंकि साउथ इंडियन स्टेट्स बहुत एडवांस्ड हैं, बहुत अमीर हैं, बहुत रिच हैं और वहाँ की पॉपुलेशन बहुत कंट्रोल्ड है। तो कंट्रोल्ड पॉपुलेशन की वजह से उनके एमपीज कम आते हैं पार्लियामेंट में चुन करके। तो इस चैलेंज को आगे आगे इंडिया और फेस करता जाएगा, इससे हमें डील विद करना है, कहीं ऐसा ना हो साउथ इंडियन लोग जो हैं देश से कटने लगे। बस आज की ये समरी है। आज की टोन है, एक तो एनालाइजिंग, एनालाइज कर रहा है इशू को, दूसरी क्रिटिकल है, सरकार को क्रिटिसाइज कर रहा है कुछ कुछ पॉइंट्स पे। चलिए कह रहे जी, the inauguration of the new parliament building by PM Narendra Modi on Sunday was true to a style. कह रहे जो इनॉग्रेशन है, ये वर्ड आप देख चुके हो इनॉग्रेशन दो तीन दिन पहले, मुहूर्त को बोलते हैं लॉन्च को। कह रहे जो मुहूर्त है नई पार्लियामेंट की बिल्डिंग का पीएम मोदी के द्वारा, और जब कब हुआ था ये, ऑन संडे, इस संडे को हुआ था। कह रहा है ये सच था, ट्रू था, एक स्टाइल के लिए, एक समझ गए ना स्टाइल है ना, स्टाइल के लिए कौन सा स्टाइल, कह रहा है स्टाइल ही हैज मास्टर्ड, जिस स्टाइल को वो मास्टर कर चुके हैं, जिस स्टाइल के वो चैंपियन है। अब वो स्टाइल बता रहा है नरेंद्र मोदी जी का कौन सा है, ये आगे लगा करके कॉलम। कह रहा है using every occasion to advance a form of politics that many of his critics find problematic. Style Modi ji का यही है कि यूज़ कर लेते हैं, फ़ायदा उठा लेते हैं हर ओकेजन का, और किस काम में, एडवांस करने में, आगे बढ़ाने में, पॉलिटिक्स के एक ऐसे रूप को, राजनीति की एक ऐसी फॉर्म को, जिस फॉर्म को उनके कई आलोचक, उनके कई जो है क्रिटिक्स प्रॉब्लमेटिक फाइंड करते हैं, गलत बताते हैं। प्रॉब्लमेटिक फाइंड करना मतलब किसी चीज़ में प्रॉब्लम्स को बताना। आ गया सेंटेंस समझ में? इनॉग्रेशन जो है वही स्टाइल को दिखा रहा है जिसको मोदी जी ने मास्टर किया हुआ है, और ये वही स्टाइल है जिसमें हर मौके पे वो चौका मारते हैं, एक नई तरह की पॉलिटिक्स को आगे बढ़ाते हैं हर मौके का फ़ायदा लेते हुए, और इसी चीज़ को उनके आलोचक जो हैं गलत बताते आए हैं, हमेशा से उनको प्रॉब्लम होती आई है। इनॉग्रेशन आपका सब्जेक्ट है, वॉज इसकी वर्ब है, ही आपका सब्जेक्ट है, हैज़ मास्टर्ड इसकी वर्ब है। मैनी ऑफ क्रिटिक्स की वर्ब है फाइंड, मैनी प्लूरल होता है इसलिए वर्ब को प्लूरल रखा गया है। क्रिटिक वो आदमी है जो आपका आलोचक है, जिसको आपकी बात पसंद नहीं आई है ना। और कुछ देखने वाला है इसमें, इनॉग्रेशन वर्ड ऑलरेडी देख चुके हो आप मेरे ख्याल से, है ना। मुहूर्त को, लॉन्च को, ओपनिंग को, कमेंसमेंट को बोलते हैं। अब क्या किया मोदी जी ने भाई, कह रहे जी mister Modi presented the aesthetics of the new building as a representation of India's myriad diversity, its rich cultural heritage and its soaring aspirations.
कह रहे जी मोदी साहब ने प्रेजेंट किया ब्यूटी को, एस्थेटिक्स को हमारी नई बिल्डिंग के, और कैसे, एक रिप्रेजेंटेशन के तौर पे, एक प्रतिनिधित्व के तौर पे, जो है इंडिया की मीरियड डाइवर्सिटी का, भांति भांति की विविधताओं का। हमारे यहाँ पे कास्ट की डाइवर्सिटी मिलेगी, कल्चर की, रिलीजन की, है ना, लैंग्वेज की, एथनिसिटी की। तो जो अलग अलग तरह की भांति भांति की मीरियड टाइप की जो डाइवर्सिटी है ना, उसी को ही बिल्डिंग से जोड़ करके इन्होंने दिखाया। अच्छा, और किससे जोड़ दिया बिल्डिंग की खूबसूरती को? इन्होंने जोड़ दिया भारत की रिच कल्चरल हेरिटेज से, भारत की बहुत ही रिच सांस्कृतिक जो विरासत है, धरोहर है, उससे। और इससे जोड़ दिया इन्होंने भारत की सोरिंग एस्पिरेशन से, आकाश छूती, सोर करती हुई, लगातार बढ़ती हुई महत्वाकांक्षाओं से। आगे बात समझ में? तो तीनों चीज़ों को बिल्डिंग से जोड़ करके इन्होंने बताया। मोदी जी की वो प्रेजेंटेड, एस्थेटिक्स का मतलब आप जानते हैं ब्यूटी, प्लेजेंटनेस। डाइवर्सिटी क्या होती है? विविधता, है ना, अलग अलग टाइप की वैरायटी। और मीरियड का मतलब होता है ऑफ वेरियस टाइप्स। तो हमारे यहाँ डाइवर्सिटी भी आपको अलग अलग टाइप की मिलेगी, है ना। रिलीजन में अलग डाइवर्सिटी है, लैंग्वेज में अलग है, खाने पीने की डाइवर्सिटी अलग है। हेरिटेज का मतलब होता है विरासत, आपकी लेगेसी, आपकी धरोहर। एस्पिरेशन, क्वेस्ट, डिज़ायर, एम्बिशन, आपकी महत्वाकांक्षाएं, आपके अंदर की इच्छाएं। सोर कर, सोरिंग यहाँ पे एक एडजेक्टिव है। सोर का मतलब होता है किसी चीज़ का बढ़ना। तो भारत की महत्वाकांक्षाएं हमेशा बढ़ती ही जा रही हैं, साल दर साल आप देख रहे हो जैसे जैसे इंडिया ग्रो कर रहा है। चलिए और आगे बढ़ते हैं। कह रहा है जी a multi religious prayer was a part of the ceremony. कह रहा है एक प्रेयर हुई जो मल्टी रिलीजियस थी, जिसमें कई सारे रिलीजन शामिल थे। कह रहा है वो एक प्रेयर जो थी ना, एक हिस्सा था इस सेरेमनी का, मुहूर्त के जो है फंक्शन का। कह रहा है but there was no mistaking that Hindu ritualism overshadowed all these. कह रहा है यहाँ पे बिल्कुल मत चूक जाना, कोई मिस्टेक मत कर देना। देयर वॉज नो मिस्टेकिंग, इस बात में कोई भी दो राय नहीं है, मिस्टेक नहीं है। दैट वो ये कि हिंदू जो कर्मकांड है उन्होंने ओवर शेडो कर दिया, उन्होंने डोमिनेट किया बाकी सभी कर्मकांडों को, बाकी सभी रिलीजन्स के रिचुअल्स को। आगे बात समझ में? तो दिखाने को तो एक मल्टी रिचुअल प्लेयर प्रेयर थी, लेकिन हुआ क्या, हिंदुइज्म को उस प्रेयर के अंदर सबसे ज़्यादा आगे रखा गया। प्रेयर की वर्ब है वॉज, मिस्टेकिंग की वर्ब है वॉज, रिचुअलिज्म की वर्ब है ओवर शेडो। ओवर शेडो करना, डोमिनेट करना, किसी चीज़ को सबसे आगे रखना। चलिए और आगे बढ़ते हैं। कह रहा है जी by weaving an artful tale around a sengol, a sceptre gifted to the first PM of India by Shaivite sect of Tamil Nadu. The current dispensation has sought to reimagine the founding principles of India's republican sovereignty.
थोड़ा मुश्किल लगेगा इस सेंटेंस पढ़ने में, लेकिन कोशिश करता हूँ मैं, ब्रेक करूँगा इसको वर्ड बाय वर्ड। कह रहा है जी वीव करके। वीव का मतलब क्या होता है? वीव का मतलब होता है बुनना, क्राफ्ट करना। जैसे औरतें जो स्वेटर वगैरह बनाती है ना, इन्वेंट करती हैं, स्वेटर को बनाती हैं, बुनती हैं, वैसे ही किसी भी चीज़ को अगर अपने दिमाग में बुनते हैं या बोल करके बताते हैं, अपने आप से बनाते हैं, तो वीव करना बोलते हैं। कह रहा है जी अपने आप से बुन करके या मन गणत बना करके एक आर्टफुल टेल को, एक बहुत ही निपुण सी कहानी को, और किसके चारों तरफ? सेंगल के चारों तरफ। सेंगल आपने सुन ही लिया होगा अभी तक, है ना, क्या चीज़ है ये? कह रहा है सेंगल एक सेप्चर है, एक बड़ा सा छड़ है, बड़ी सी लोहे की वैंड है या केन है, लोहे की या सोने की किसी भी धातु की, जो गिफ्ट की गई थी हमारे पहले पीएम को इंडिया के, तमिलनाडु के शैव सेक्ट के द्वारा, शैव धर्म के समुदायों के लोगों के द्वारा। कह रहा है जी इस सेंगल के चारों तरफ एक मनगढ़ंत कहानी को बुन करके, आर्टफुल टेल, मनगढ़ंत नहीं है ये, बहुत निपुण है, आपके हिसाब से आपने अपने जो है आ, अपने स्टाइल के हिसाब से आपने उस कहानी को बनाया है। कह रहा है जी ऐसा करके जो करंट डिस्पेंसेशन है ना हमारा, जो हाल में प्रशासन है, सरकार है, उन्होंने कोशिश की है, दे हैव सॉट, और क्या करने की कि वो जो है ना री इमेजिन करें, फिर से विजुलाइज करें, फिर से क्रिएट करें हमारे फाउंडिंग प्रिंसिपल को, हमारे बेसिक या आधारभूत सिद्धांतों को। और ये आधारभूत सिद्धांत किसके हैं, फाउंडिंग प्रिंसिपल किसके हैं? भारत की रिपब्लिकन सोवरेनिटी के, भारत की लोकतांत्रिक आज़ादी के। कोशिश कर रहा हूँ मैं जितना हो सके। अब एक पूरा सेंटेंस एक फ्लो में बताता हूँ आपको, फिर इसका मीनिंग समझो। कह रहा है जी इन्होंने क्या किया, अपने हिसाब से कहानी बना दी जो उस ओकेजन पे अच्छी लगे, आर्टफुल सी टेल को वीव कर दिया, थोड़े फैक्ट लिए, थोड़ा सा फिक्शन डाला जो लोगों को सुनने में अच्छा लगे। तो ऐसी कहानी बना दी सेंगल की चारों तरफ इन्होंने। सेंगल वही था जो एक सेप्टर है, जो एक, एक छड़ है, एक लंबी सी धातु की, जो गिफ्ट की गई थी पीएम को, हमारे पहले मिस्टर नेहरू को, तमिलनाडु के शैव लोगों के द्वारा, शैव सेक्ट के द्वारा। कह रहा है ऐसा करके जो अभी करंट सरकार है ना, इन्होंने ये कोशिश की है कि ये री इमेजिन करें या रिक्रिएट करें, फिर से रीथिंक करें हमारे उन बेसिक प्रिंसिपल्स को, आधारभूत सिद्धांतों को, जिन पे भारत की नींव रखी गई थी, जिन पे रिपब्लिकन सोवरेनिटी या संप्रभुता पे, जिन पे समझ गए ना, लोकतांत्रिक संप्रभुता सोवरेनिटी हमें मिली थी। अब इन लोगों ने क्या री इमेजिन करने की कोशिश की, कौन से वो सिद्धांत है, ये वो आपको आगे बताएगा। डिस्पेंसेशन यानी प्रशासन, इसकी वर्ब है सॉट। सीख का मतलब होता है किसी चीज़ को करने की या पाने की कोशिश करना, री इमेजिन करना, री विजुलाइज करना, रिक्रिएट करना, रीथिंक करना किसी चीज़ को। सेप्चर मैंने आपको बता दिया, एक लोहे की लंबी सी छड़ होगी, लोहे की, सोने की, चांदी की, जिस भी धातु की, है ना, इसको वैंड बोलते हैं। एक होली या समझ गए ना, सेरेमोनियल वैंड है ये। चलिए अब देखो, ये सेरेमोनियल वैंड तो आप समझ गए, पर मैं आपसे एक वन वर्ड यहाँ पे थ्रो कर रहा हूँ, सब लोग को कोशिश करनी है इसको।
किसी सेरेमनी या रॉयल जो सेरेमनी होती है उसमें जो कपड़े पहने जाते हैं या कोई कपड़ों के साथ में साजो सामान का जो सा, साजो सामान या डेकोरेशन का जो सामान होता है, जैसे कोई आ, आर्मी का जनरल हो, किसी बड़ी सेरेमनी में जा रहा हो, तो वो अपने सारे टाइटल, अपने बिल्ले, है ना, अपने सब जो है मेडल्स वगैरह लगा के जाएगा अपनी पोशाक पहन के। तो किसी भी ऐसी सेरेमनी के अंदर एक खास जो पोशाक पहनी जाती है किसी बड़े आदमी के द्वारा, उस पोशाक को क्या बोलते हैं? चलो आता होगा कुछ लोगों को, जिनको नहीं आता बता दें आपको, इंपॉर्टेंट है इसीलिए लिख रहा हूँ यहाँ पे मैं, रिगेलिया। ठीक है, रिगेलिया। बड़ा आर्मी का जनरल है, अपने साथ में सब मेडल विल्ले लगा के आया है, है ना, अपनी वो टोपी वोपी लगा के सब काम करके, या कोई राजा है, इंग्लैंड की रानी है, किसी जो है बड़े सेरेमनी में पार्टिसिपेट कर रही है, तो अपना वो ताज पहन के आई है और सब काम करके आई है अपनी ड्रेस पहन के। तो जो भी आदमी से जो भी रिलेटेड कोई भी क्लोथिंग हो वो उसकी रिगेलिया कहलाती है। वन वर्ड याद रखेंगे इसको, आज के क्विज में आपसे पूछा जाएगा। सेप्टर एक बड़ा अजीब सा वर्ड है, मैंने भी आज पहली बार सुना है इस वर्ड को। आगे बढ़ते हैं। कह रहे जी a Sengol, a Sengol symbolize divine divine right and is now installed in the assembly of people's representatives. कह रहा है जो सेंगल है ना, ये सिंबलाइज करता था, ये एक सिंबल था डिवाइन राइट का। डिवाइन का मतलब होता है स्पिरिचुअल, होली, सेलेस्टियल, सेक्रेड। तो ये सेक्रेड राइट का एक पवित्र अधिकार का एक सिंबल था और ये इंस्टॉल कर दिया गया है अब असेंबली में पीपल के रिप्रेजेंटेटिव की, या आसान भाषा में बोलें तो लोकसभा में। हमारे रिप्रेजेंटेटिव वहीं बैठते हैं ना लोकसभा में, राज्यसभा में तो और आगे चुन के जाते हैं इनडायरेक्टली। तो ये लोकसभा के बाहर इसको इंस्टॉल कर दिया गया है। सेंगल की वर्ब है सिंबलाइज, दूसरी वर्ब है इज इंस्टॉल्ड। आगे बढ़ते हैं। कह रहा है symbolism strengthens Tamil Nadu's connection to the political centre of India and the Bharatiya Janata Party is trying to make political gains from it. कह रहा है ये जो सिंबोलिज्म दिखाया है मोदी जी ने, सेंगल को लेकर के आए, लोकसभा के बाहर इनको इंस्टॉल किया सेंगल को, कह रहा है ये सिंबोलिज्म जो है, ये जो प्रतीकात्मक काम इन्होंने किया है ना, ये मजबूत बनाता है तमिलनाडु के कनेक्शन को भारत के पॉलिटिकल सेंटर से, भारत के सियासी केंद्र से। और जो बीजेपी नाम की पार्टी है ये कोशिश कर रही है कि इससे पॉलिटिकल गेन्स निकाले, इससे सियासी कुछ फ़ायदे निकाल सके। क्योंकि ये सेंगल तमिलनाडु से आया है, वहीं पे शैव लोगों ने गिफ्ट किया था पीएम जो है अपने नेहरू जी को। तो जब शैव से तमिलनाडु से इसका कनेक्शन बैठता है तो इसकी वजह से तमिलनाडु का हमारी पॉलिटिक्स से भी कनेक्शन बैठ बिठाने की कोशिश की जा रही है। सिम्बोलिज्म, सिम्बोलिज्म की वर्ब है स्ट्रेंथन्स, स्ट्रेंथन करना, मजबूत करना किसी चीज़ को। बीजेपी की वर्ब है इज ट्राइंग। और आगे बढ़ते हैं। कह रहा है जी it is also notable that the day of inauguration was also the birth anniversary of V D Savarkar.
The founding father of Hindutva. कह रहा है ये भी नोटेबल है कि जो इनॉग्रेशन का डे था, मुहूर्त का जो दिन था, वो साथ ही साथ सालगिरह था, बर्थ एनिवर्सरी था, जन्मतिथि था वीर सावरकर की। और वीर सावरकर कौन है? हिंदुत्व आइडियोलॉजी के फाउंडिंग फादर हैं, हिंदुत्व की आइडियोलॉजी के नींव रखने वाले संस्थापक हैं। तो ये चीज़ भी आप नोट करना, इसी तरीके से इसी दिन इस, इस जो है मुहूर्त को शेड्यूल किया गया था। इट की वर्ब है इस, डे की वर्ब है वॉज। इनॉग्रेशन मुहूर्त होता है, बर्थ एनिवर्सरी को मतलब, मतलब होता है जन्मतिथि, है ना, किसी की सालगिरह। कह रहा है quest to transition Indian republicanism to a new iteration was apparent in the style and substance of the ceremony. अब देखो थोड़ा गहरा सेंटेंस है ये। कह रहा है एक क्वेस्ट जो है ना, एक कोशिश हमने देखी, और ये किस चीज़ की थी? ट्रांजिशन करवाने की, बदलाव लाने की। और किसमें? भारत के रिपब्लिकनिज्म में, भारत का जो अभी रिपब्लिक होने का सिस्टम है, जो लोकशाही का, अ, मैकेनिज्म है, और कहाँ तक इसको ट्रांजिशन करवाया गया एक नए आइट्रेशन की तरफ, एक नए वर्जन की तरफ। आइट्रेशन का मतलब होता है वर्जन। कह रहा है ये जो क्वेस्ट थी ना, ये कोशिश थी, ये बड़ी साफ दिखी हमें, इट वॉज एपरेंट। और किसमें? इस मुहूर्त की सेरेमनी के फंक्शन के स्टाइल और सब्सटेंस में, इसके अंदर जो स्टाइल दिखाया गया और उस स्टाइल के पीछे जो मैसेजिंग थी उससे तो देख के साफ साफ पता लग रहा था कि एक नए भारत को बनाने की कोशिश की जा रही है, फॉर बेटर और फॉर वर्स, है ना, अच्छा या बुरा उसकी बात नहीं हो रही है यहाँ पे। एक नया वर्जन जो है उसकी तरफ ट्रांजिशन करवाने की कोशिश की गई थी इस मुहूर्त के दौरान। क्वेस्ट जो है इसका सब्जेक्ट है, वॉज इसकी वर्ब है इस सेंटेंस में। आइटरेशन का मतलब होता है एक वर्जन, ट्रांजिशन मतलब बदलाव या बदलाव लाना, ये नाउन भी है ये वर्ब भी है। इस केस में वर्ब की तरह यूज हुआ है टू ट्रांजिशन इन्फिनेटिव। एपरेंट का मतलब होता है साफ, नोटिसेबल, क्लियर या एकदम, है ना, एविडेंट। सब्सटेंस मैंने आपको बताया था किसी भी चीज़ के पीछे का सार, सत्व, इसेंस, है ना, क्रक्स। थोड़ा भारी लग रहा होगा आर्टिकल पढ़ने में, लेकिन ठीक है, कभी-कभी ऐसे आर्टिकल मिलते हैं तो उनका पूरा फायदा आपको लेना चाहिए। कह रहा the new building also turns the spotlight tangentially on an approaching challenge of representation that will be upon India within the next decade. कह रहा नई बिल्डिंग जो है स्पॉटलाइट को टर्न करती है, चाहे टेंजेंट, टेंजेंशियली। देखिए टेंजेंट का मतलब है जो छुए बाहर से। आपने सर्कल देखा होगा, सर्कल की टेंजेंट क्या होती है? जो सर्कल की रेडियस से 90 डिग्री का एंगल बनाए, वही टेंजेंट है ना, जो सर्कल को बाहर से, अ, छू करके जाए। तो कह रहे हैं जी बाहर से छूने वाले तरीके से टेंजेंशियली, या यूँ कह दें बाहर बाहर से। तो कह रहे हैं नई बिल्डिंग जो है बाहर बाहर से ही स्पॉटलाइट को टर्न करती है, अपना फोकस डालती है एक अप्रोच करते हुए चैलेंज पे जो है रिप्रेजेंटेशन का, प्रतिनिधित्व का, जो कि अपॉन अस होगा या अपॉन इंडिया होगा, इंडिया के ऊपर होगा, ऐसा चैलेंज अगले डेकेड के दौरान, अगले 10 सालों के दौरान।
आई बात समझ में? तो एक नई समस्या से इंडिया को, चैलेंज से इंडिया को जो है एक्सपीरियंस करना है चैलेंज को अगले दस सालों में, उस चैलेंज के ऊपर भी नई बिल्डिंग जो है थोड़ी सी स्पॉटलाइट बाहर बाहर से डालती है। बिल्डिंग की वो है टर्न्स, टर्न द स्पॉटलाइट मतलब किसी चीज़ पे फोकस डालना, टेंजेंशियली का मतलब है लाइक ए टेंजेंट, बाहर बाहर से पूरा अंदर घुस के नहीं। दैट आया चैलेंज के लिए, दैट आया चैलेंज के लिए, दैट की वो है विल बी। अब वो चैलेंज बता रहा है, कह रहा है nation wide delimitation will reallocate representation as per the current population. कह रहा है एक पूरे भारत में डिलिमिटेशन होगा। डिलिमिटेशन का मतलब होता है चुनावी जो जुरिस्डिक्शन होता है किसी डिस्ट्रिक्ट का, किसी गांव का या शहर का, टाउन का, उसको फिर से डिसाइड करना है ना कि ये वाले गांव इस डिस्ट्रिक्ट में आएंगे, ये वाले गांव इस शहर में आएंगे, है ना, इस तरीके से। तो कह रहे हैं एक नेशन वाइड डिलिमिटेशन की एक्सरसाइज होगी जिसमें हर डिस्ट्रिक्ट को, हर संसदीय क्षेत्र को फिर से डिफाइन किया जाएगा। कह रहा है और ये रीअलोकेट कर देगा रिप्रेजेंटेशन को करंट पॉपुलेशन के हिसाब से, आजकल की आबादी के हिसाब से। तो अगर यहाँ आबादी ज़्यादा है तो यहाँ से ज़्यादा एमपी आएंगे, यहाँ कम है तो यहाँ से कम आएंगे। तो इससे होगा क्या? इससे होगा ये leading to a significant relative reduction of the voice of linguistic minorities of southern states in parliament. कह रहे ये एक्सरसाइज होगी लीड टू करते हुए एक बहुत बड़े तुलनात्मक कमी की तरफ, गिरावट की तरफ, जो है आवाज़ में लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज़ के भाषाई आधार पर बनने वाले जो है अल्पसंख्यकों पे। और ये माइनॉरिटीज़ वो हैं साउथ सदर्न स्टेट्स की, भारत के जो है साउथ के राज्यों की। तो देखो आज से 20 साल पहले जब डिलिमिटेशन हुआ होगा तब साउथ की पॉपुलेशन उतनी कम नहीं थी जितनी आज है। सदर्न स्टेट्स बहुत रिच हैं, आप जानते हैं, तमिलनाडु ले लो, केरला ले लो, आंध्रा ले लो, इन्होंने अपनी पॉपुलेशन को बहुत कम किया है। और दूसरा ये जो गरीब क्षेत्र हैं यूपी के, बिहार के, राजस्थान के, ये पॉपुलेशन बढ़ाए जा रहे हैं। तो ये जब नई एक्सरसाइज होगी ना, तो ये जो डेवलप्ड स्टेट्स हैं इनकी जो है आवाज़ कम हो जाएगी, क्योंकि इन्होंने अपनी पॉपुलेशन को कम रखा है। पॉपुलेशन के हिसाब से ही एमपीज की संख्या को निर्धारित किया जाएगा। समझ गए? डिलिमिटेशन की वो है विल रीएलोकेट, रीएलोकेट करना, रीअसाइन करना, किसी चीज़ को फिर से डिटरमिन करना नए तरीके से। चलिए और आगे बढ़ते हैं। लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज़ मतलब ऐसी माइनॉरिटीज़, ऐसे अल्पसंख्यक जो भाषाई आधार पर अल्पसंख्यक हैं, जैसे तमिल, जैसे कन्नड़ा, तेलुगु, मलयाली, है ना। लिंग्विस्ट एक ऐसा आदमी होता है, एक ऐसा प्रोफेशनल होता है जो भाषाओं को साइंटिफिकली स्टडी करता है, कौन सी भाषा कहाँ से बनी थी, उसके रूट वर्ड किस लैंग्वेज से लिए गए हैं, ठीक है। तो वन वर्ड आपको याद रखना है। साथ ही एक वन वर्ड मैं आपसे पूछ भी लेता हूँ, एक ऐसा आदमी, एक ऐसा आदमी जो मल्टीपल लैंग्वेजेस बोल सकता हो, इंग्लिश, फ्रेंच, जर्मन, है ना, ऐसे तीन चार पांच लैंग्वेजेस बोलने की कैपेबिलिटी रखता हो, ऐसे आदमी के लिए क्या वन वर्ड यूज, यूज करेंगे? मैं लिख देता हूँ, पहले जिनको आता है कमेंट्स में डाल दो।
लिख दूं यहाँ पॉलीग्लट, ठीक है, स्पेलिंग गलत लिख दी मैंने, पॉलीग्लट। दोनों वन वर्ड्स दिमाग में बिठा के रखना। लिंग्विस्ट जो है वो तो भाषाएं पढ़ता है, हो सकता है ना बोल पाता हो, लेकिन पॉलीग्लट जो है वो पढ़ता लिखता कुछ नहीं है, बस उसको बोलनी आती है। कोई भी भाषा उससे बुलवा लो, चार पाँच छः भाषाएं वो बोल के बता देगा। चलो आगे बढ़ते हैं। कह रहा है जी the size of Lok Sabha and Rajya Sabha will likely expand in order to avoid an absolute reduction of representation of states. कह रहा है लोकसभा और राज्यसभा का साइज भी अब बढ़ेगा, और क्यों बढ़ेगा? ताकि अवॉइड किया जा सके सीधे सीधे तौर पे कमी को स्टेट्स के रिप्रेजेंटेशन में, स्टेट से आने वाले एमपीज में। तो ऐसा नहीं है कि लोकसभा की जो शायद कितने की है, 550 की है ना, तो वो 550 की जो स्ट्रेंथ है उसको कम कर देंगे कि भाई साउथ की पॉपुलेशन कम है तो यहाँ से 50 नहीं, यहाँ से 30 एमपी आएंगे, तो ऐसा तो नहीं करेंगे। तो ये क्या करेंगे, साउथ की तो उतने एमपी रखेंगे जितने आ रहे हैं, बाकियों को बढ़ा देंगे। तो ओवरऑल जो है राज्यसभा और लोकसभा की सीटों को बढ़ाया जाएगा ताकि किसी स्टेट को बुरा ना लगे जब उसके एमपी कम हो। कह रहा है अब ये जो किन के लिए होगा, कह रहा है ये होगा उनके लिए the states that have stabilise their population. ये वो स्टेट्स हैं जिन्होंने दिमाग लगा के बुद्धिमानी के साथ में, सलीके के साथ में अपनी आबादी को स्थिर कर लिया है पिछले 20 सालों में। आगे बात समझ में? तो इनको बुरा ना लगे इसलिए इनकी इनका रिप्रेजेंटेशन उतना ही रख के बाकियों का बढ़ा दिया जाएगा। साइज की वर्ब है will expand, in order to का मतलब होता है इस मकसद से, इन ऑर्डर टू के बाद में हमेशा वर्ब की बेस फॉर्म को देखेंगे। ऐसे ही आप सो एज टू के बाद में भी देखते हैं, ठीक है। लेकिन अगर मैं इन ऑर्डर टू की जगह पे यहाँ लिखना चाहूँ विद अ व्यू टू, मतलब उसका उसका भी यही है, with a view to, in order to, so as to, इस मकसद से। लेकिन विद अ व्यू टू अपने बाद लेता है वर्ब के आईएनजी फॉर्म, यहाँ पे मुझे अवॉइडिंग लिखना होगा, ठीक है। तो इस कॉन्सेप्ट को याद रखना है, with a view to plus में वर्ब की आईएनजी फॉर्म। कह रहे हैं जी but but that may not be enough to assuage the feeling of disenfranchisement that is already palpable among many regions due to the geographic fragmentation of Indian politics. कह रहा है लेकिन ये हो सकता है इनफ ना हो एसुएज करने के लिए, मलहम लगाने के लिए, नरम बनाने के लिए उस फीलिंग को, उस अनुभव को जो है डिसएनफ्राइजेसमेंट का, जो है मतदान के अधिकार के कम हो जाने का। और कह रहा है कौन सा ये फीलिंग है, ये वही फीलिंग है जो पहले से ही पैल्पेबल है, जो पहले से ही फील की जा रही है, नोटिसेबल है, डिसर्नेबल है बहुत सारे रीजन्स में भारत के। और ये किस वजह से है? जोग्राफिकल डिफ्रेगमेंटेशन की वजह से, भौगोलिक आधार पे आ, अलग थलग हो जाने की वजह से इंडियन पॉलिटिक्स के। अब साउथ की पॉलिटिक्स अलग चलती है, नॉर्थ की पूरे देश को कंट्रोल करती है, नॉर्थ ईस्ट की अलग चल रही है, वेस्ट की अलग चल रही है। तो जोग्राफिकली हम बहुत फ्रेगमेंटेड हो गए हैं पॉलिटिक्स में अपने कल्चर रिलीजन की वजह से। तो ये जो है ना, ये जो काम होगा जब डिलिमिटेशन का, इससे साउथ वालों को और ज़्यादा बुरा फील होगा कि हमारा रिप्रेजेंटेशन क्यों कम होता जा रहा है हमारे देश में। दैट की वर्ब है मे नॉट बी, एसुएज करना यानी मलहम लगाना, एलिवेट करना, किसी चीज़ को नरम बनाना, ये सारे इसके सिनोनिम है, मोलिफाई, पैसिफाई, एमिलिरेट।
डिसइनफ्रेंचाइजमेंट आपको मैंने बताया था, एनफ्राइचेजमेंट का मतलब होता है अधिकार देना, और डिस लगा दिया तो मतलब अधिकार ले लेना। दैट की वर्ब है इज, पैल्पेबल का मतलब है नोटिसेबल, फ्रेगमेंटेशन मतलब चीज़ों का डिवीजन होना, चीज़ों में टुकड़े होना, छोटे छोटे सेगमेंट्स होना। कह रहा है the BJP wins its parliamentary majority from its strongholds while many states remain outside its sphere of influence. कह रहे हैं बीजेपी जीतती है अपनी पार्लियामेंट्री मेजॉरिटी को, संसद में अपनी मेजॉरिटी को अपने स्ट्रॉन्ग होल्ड से, ऐसे एरिया से जहाँ पे इनका होल्ड बड़ा स्ट्रॉन्ग है, कहने का मतलब है नॉर्दर्न बेल्ट से। कह रहे हैं जबकि बहुत सारी स्टेट जो हैं आज भी आउटसाइड है, बाहर है बीजेपी के इन्फ्लुएंस के स्फीयर से, उसके इन्फ्लुएंस के दायरे से। बीजेपी की वर्ब है विंस, स्टेट्स की वर्ब है रिमेन। स्फीयर का मतलब होता है दायरा, region, area, domain, territory, jurisdiction, purview, है ना। और स्ट्रॉन्ग होल्ड आप जानते हैं ऐसा एरिया जहाँ पे आपका होल्ड बड़ा स्ट्रॉन्ग है, जो आपका पकड़ है, है ना, मजबूत एरिया। अब ये कैसे हुआ भाई? कह रहे जी on 38% of popular votes the BJP has 55% of Lok Sabha seats currently. कह रहे सिर्फ पैंतीस अड़तीस परसेंट लोगों के वोटों पे, पॉपुलेशन के वोटों पे बीजेपी को 55% सीटें मिली हुई हैं। तो मतलब जहाँ पे वोट बीजेपी को पड़ता है वहाँ दबा के पड़ता है, और जहाँ नहीं पड़ता वहाँ बिल्कुल नहीं पड़ता। 38% वोट इतने दबा के पड़ते हैं कुछ रीजन्स में ही कि बीजेपी को वहीं मेजोरिटी मिल जाती है। आई बात समझ में? तो स्पीयर ऑफ इन्फ्लुएंस से बहुत स्टेट्स बाहर हैं जहां बीजेपी को कोई वोट डाल के राजी भी नहीं है। कह रहा है the imbalance will be aggravated after the delimitation. कह रहा है ये इम्बैलेंस और बढ़ जाएगा और एग्रावेट हो जाएगा और बुरा हो जाएगा डीलिमिटेशन के बाद में। इन्फ्लुएंस की वर्ब है विल बी एग्रावेट, एग्रावेट होना किसी चीज़ का बद से बदतर होना। कह रहा है the BJP's outreach to regions and communities outside of its current catchment areas is to be welcomed. कह रहे हैं बीजेपी की जो आउटरीच है, जो अप्रोच कर रही है बीजेपी, नए नए स्टेट्स में जाकर के चुनावी वादे कर रही है ना, कह रहे हैं ऐसे रीजन्स और कम्युनिटीज़ में जो बाहर हैं इसके कैचमेंट एरिया के, इसके एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस के। कैचमेंट एरिया मतलब ऐसा एरिया जहाँ पे इसकी कैच, इसकी पकड़ है। कह रहे हैं ये वेलकम किया जाना चाहिए, हम सभी इसका स्वागत करते हैं। आउटरीच की वो है इस कैचमेंट एरिया एक्चुअल में होता है बांध का, पीछे पानी वाला एरिया होता है जहाँ से, जहाँ पे डैम में पानी रोक के रखते हैं, वो पूरा एरिया जो पानी में डूबा रहता है, जहाँ पे, अ, डैम का एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस है, उसको कैचमेंट एरिया बोलते हैं। तो बीजेपी का कैचमेंट एरिया वो हो गया जहाँ पे बीजेपी को वोट पड़ते हैं, समझ गए। कह रहा है but the centre and BJP will have to show more seriousness, sensitivity and maturity to deal with regional imbalances of India. कह रहा है लेकिन सेंटर और बीजेपी को दिखाना पड़ेगा और ज़्यादा गंभीरता, और ज़्यादा संवेदनशीलता और और ज़्यादा परिपक्वता, मैच्योरिटी, ताकि वो डील विद कर सकें क्षेत्रीय असमानताओं से, रीजनल इम्बैलेंसेस से भारत में, ठीक है, सेंटर बीजेपी दोनों की वर्ब है विल हैव, और कुछ देखने वाला इस सेंटेंस में है नहीं, सजेशन दिया गया सरकार को। कह रहा है for this they will need to take recourse to more than just symbolism. कह रहा है इसके लिए इन लोगों को टेक रिकॉर्स करना पड़ेगा। They will need to take recourse. Take recourse का मतलब होता है किसी सहारा लेना किसी चीज़ का या किसी चीज़ पे उतर आना। कह रहा है इस चीज़ के लिए इनको सहारा लेना पड़ेगा सिंबॉलिज्म, सिंबॉलिज्म से बहुत ज़्यादा किसी चीज़ का। तो ये तलवारें ला करके साउथ से नॉर्थ में टांग देने से साउथ वाले आपको सपोर्ट करना शुरू नहीं करेंगे। सेंगल आप लाए हैं, इट्स गुड सिंबॉलिज्म, लेकिन it will not be enough for the outreach programme that you have been trying to execute. ठीक है, दे आया है बीजेपी सेंटर के लिए, विल नीड इसकी वर्ब है, टेक रिकॉर्ड्स टू करना आपको बता दिया, किसी चीज़ का सहारा लेना, इसको रिसोर्ट टू करना भी बोलते हैं। They will need to resort to भी बोल सकता था मैं टेक रिकॉर्ड्स टू की जगह पे। सिंबॉलिज्म मतलब प्रतीकात्मक कार्रवाई। चलिए, आर्टिकल का लेवल बहुत अच्छा था और आज मैंने गलती से क्विज का लेवल भी बहुत अच्छा बना दिया, क्योंकि जब ये आर्टिकल मैं पढ़ रहा था तो मुझे उतना मुश्किल नहीं लगा, तो इसलिए मैं क्विज को थोड़ा अच्छा बना देता हूँ जब मुझे आर्टिकल थोड़ा ईजी लगता है। लेकिन आपको पढ़ाते हुए मुझे फील हुआ आर्टिकल उतना ईजी नहीं है जितना मुझे लग रहा था। फर्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है इनमें से आ, कौन सा इम्प्लीकेशन या कौन सा अजम्पशन आप निकाल सकते हैं एक पोटेंशियल कॉन्सिक्वेंस के तौर पे, एक संभावित परिणाम के तौर पे, जो नेशन वाइड डिलिमिटेशन एक्सरसाइज का होगा रिप्रेजेंटेशन के लिए। तो अगले साल जब पॉपुलेशन के आधार पे नई लोकसभा की सीटें बनाई जाएंगी तो इनमें से कौन सी चीज़ आपको लगता है कि हो सकती है, उसका एक नतीजा बन के आ सकती है। इससे एक रिडक्शन होगा लोकसभा राज्यसभा की सीटों में, ऐसा लगता है आपको, या फिर या फिर ये रिलेटिव रिडक्शन में जाएगी लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज़ के लिए, रिलेटिवली उनकी जो है प्रतिनिधित्व को कम करेगी, या फिर बीजेपी की मजबूत को पकड़ कर देगी, पकड़ को मजबूत कर देगी, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस को बढ़ा देगी, या फिर डिसएनफ्रेंचाइजमेंट की जो फीलिंग है उसको एलिविएट करेगी, उसको नरम बनाएगी, या फिर स्टेबल पॉपुलेशन वाली स्टेट्स हैं उनके रिप्रेजेंटेशन को ये और अच्छा करेगी, प्रायोरिटाइज करेगी। तो इनमें से कौन सी चीज़ आपको लगता है ये वाली एक्सरसाइज करने वाली है? मैं थोड़ा जूम इन कर रहा हूँ ताकि आप आराम से पढ़ सकें, है ना। तो निकालो इसका आंसर, फर्स्ट कमेंट में मैंने डाल दिया, वहाँ से मैच कर लेना। अब आ जाओ सेकंड पे। सेकंड में आपसे पूछा है जी इन चारों में से कौन सा प्रोपोजिशन ऐसा है, कौन सा सिचुएशन ऐसा है जो ये इंडिकेट करता है कि किसी पार्टी को बहुत ही बैलेंस सा जो है ना स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस मिला हुआ है। दस परसेंट वोट पे पैंतालीस बयालीस परसेंट सीटें मिलने पे, बीस परसेंट पे बासठ मिलने पे, तीस परसेंट पे पैंतीस मिलने पे, या चालीस परसेंट पे नवासी सीटें मिलने पे। इनमें से कौन सी कंडीशन ऐसी बताती है कि ये पार्टी जो है इतने वोट मिलने पे इतनी सीटें मिले तो उसका जो है बड़ा बैलेंस सा स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस है। थोड़ा सा रीजनिंग टाइप का क्वेश्चन मैंने बनाया है, कोशिश करना है इसको सॉल्व करने की। फर्स्ट कमेंट में आंसर डाल रहा हूँ, फिर वहाँ से मैच हो जाएगा। थर्ड में पूछा है जी किसी को वोट देने के अधिकार को क्या बोलते हैं, वन वर्ड में बताना है, मेरे ख्याल से सबको आता है। चौथे में एडियम का मीनिंग पूछा है, fly in the face of, तीन चार बार करवाई थी आपको आर्टिकल के दौरान, सबको आनी चाहिए। पांचवें में डिस्पेंसेशन वर्ड का सिनोनिम पूछा है आपसे, एस्थेटिक्स होगा, क्वेस्ट होगा, इमेंसिपेट होगा या रिजीम होगा। तो ये वर्ड भी आपको अच्छे से कराया गया था, इसके दो मीनिंग्स आपको बताए थे। छठवें में फिर वन वर्ड्स है, किसी सेरेमनी के लिए जो खास क्लोथिंग होती है उसको क्या बोलते हैं। सातवें आठवें में सेंटेंस को इंप्रूव करना है, दो इंप्रूवमेंट के आपको पॉइंट्स मिलेंगे। पहला पॉइंट मिलेगा इस एरिया में और दूसरा पॉइंट आपको मिलेगा शायद इस वाले जो है एरिया में। आंसर्स आउट ऑफ क्वेश्चंस के फर्स्ट कमेंट में डाल दिए हैं, वहाँ से मैच कर लो। आउट ऑफ एट कितने मार्क्स मिले ज़रूर से बताना, है ना। कुछ और क्वेरी हो तो वो भी कमेंट्स में लिख सकते हैं। मुलाकात लेंगे आपसे कल, अंटिल then. आप सभी की पॉपुलर रिक्वेस्ट पे यूपीएससी का और स्टेट सिविल सेवाओं का प्रीलिम्स प्लस मेंस का फुल इंग्लिश कोर्स लॉन्च हो चुका है। ये एक माइग्रेशन कोर्स है, भारत का अकेला ऐसा कोर्स है जिसमें आप अपना मीडियम चेंज कर सकते हैं कॉन्फिडेंस के साथ में। अब इंग्लिश में सिविल सेवा का एग्जाम आप लिखेंगे इंग्लिश बैकग्राउंड के स्टूडेंट की तरह। कोर्स अवेलेबल है आपकी अपनी ऐप पे Yet Your English Tutor, comment section से जाके इसको डाउनलोड करें। कोर्स में आपको सी सेट प्रीलिम्स के लिए, डिस्क्रिप्टिव मेंस के लिए, आंसर राइटिंग, साथ में वोकैब, ग्रामर, साथ ही साथ पर्सनल मेंटरशिप की फैसिलिटी मिलती है, जिसमें आपकी समरीज, आपकी लिखावट को पर्सनली चेक करके आपको सिखाया जाएगा। कोर्स की फ़ी है फाइव फोर डबल नाइन, अभी इसको फोर ट्रिपल नाइन पर रखा गया है, फ़ायदा उठा सकते हैं। और जो लोग पर्सनल मेंटरशिप नहीं चाहते हैं, आप कोर्स का एक्सेस वन ट्रिपल नाइन में ले सकते हैं बिना पर्सनल मेंटरशिप के। कोर्स से रिलेटेड किसी भी क्वेरी के लिए इस नंबर पे व्हाट्सएप या कॉल करके कॉन्टैक्ट करें। अगर आप राइटिंग कोर्स में पहले से इनरोल्ड हैं तो आपकी फ़ीस को नए कोर्स में एडजस्ट भी किया जा रहा है। राइटिंग का बेसिक कोर्स, बैंकिंग का कोर्स और एसएससी कॉम्बो अभी भी ऐप पे अवेलेबल है। आप इन कोर्सेज का फ़ायदा।